Hello friends, welcome to my youtube channel ससी संस्कित आज की वीडियो में हम देखेंगे इंडियन जोग्रफी से important questions पहला question है किस स्तिथी को उत्तरी गोलार्द में सबसे लंबा दिन होता है option A 21 जून, option B 22 दिसंबर, option C 23 सितंबर, option D 21 मार्च उत्तरी गोलार्द में सबसे लंबा दिन 21 जून का होता है, option A 21 जून अगला question, question number second प्रथवी की धूरी है, option A जुकी हुई, option A जुकी हुई question number third, लाल रंग का दिखाई देने वाला ग्रह है option A शुक्र, option B सनी, option C मंगल, option D वरोड लाल रंग का मंगल ग्रह दिखाई देता है, option C राइट है question number four, जिसमें प्रथवी के अलावा अने जीवन की संभावना है क्योंकि वहाँ पर पर्यावराण जीवन के लिए बहुत अनकूल है option A ब्रहसपती, option B मंगल, option C यूरोपा, option D चंद्रमा option B राइट है, मंगल ग्रह question number five, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन है option B राइट है, डिमोस question number six, चंद्रहन का कारण है, किस कारण से चंद्रहन लगता है option C राइट है, सूर यूम चंद्रमा के बीच प्रथवी का आना question number seven, धरातल से भूगर्व की ओर जाने पर घराई के साथ तापमान ब्रधी की दर क्या है option A राइट है, वन डिग्री सेल्सियस प्रती 165 मीटर अगला question, question number eight, प्लेट विवर्थनिक सिधान्त का प्रती पादन किस ने किया था? option A राइट है, हैरी है question number nine, प्रतवी के भूगर्परपटी में कौन सा तत प्राचूर मात्रा में पाया जाता है option A अल्मूनियम, option B, कैल्शियम, option C, लोहा, option D, पोटेशियम option B राइट है, अल्मूनियम question number 10, प्रतिवी ग्रह की रचना में प्रावार के नीचे कोड निमनिलिखित में से किस एक से बना है क्रोड बना होता है, लोह तत्तु से question number 11, प्रतिवी ग्रह की सरचना में प्रावार के नीचे क्रोड निमनिलिखित में से किस एक से बना है अगला कोशन कोशन नमबर बारा धरातल पर एक डिगरी अच्छांस की दूरी निम्न में से किस के बराबर होती है ओप्शन एर बी राइट है 111 किलोमीटर के बराबर कोशन नमबर तेरा वह कालपनिक रेखा जो प्रथवी को दो भागों में बाटती है क्या कहलाती है ओप्शन एर आइट है भूमद्धी रेखा कहलाती है कोशन नमबर चौदा प्रथवी के उतरी धुरूयों दच्छडी धुरू को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है ओप्शन भी राइट है देशांतर रेखा कहलाती है कुर्षन नमबर 15 ग्रीन विच रेखा से तात्ति पर है ओप्षन बी राइट है 0 डिग्री देशांतर रेखा कुर्षन नमबर 16 दो अस्थानों के देशांतरों में एक डिग्री का अंतर होने पर उनके सम्यों में कितना अंतर होगा Option C राइठ चार मिनिट का अंतर होगा Question No.17 प्रत्वी के द्रवपदार्थों के घनी भूतों जाने से बने चटानों को कहते हैं Option A राइठ अगने चटान Question No.18 स्लेट और संग मरमर है Option C राइठ है Question No.19 भूकम्प मोलवा स्थान होता है जहां Option B राइठ है जहां से भूकम्प के उत्पत्ती होती है Question No.20 ध्राइठ तल के जिस अस्थान पर स्वर पर्थम भूकम्प का अनभो किया जाता है वह कहलाता है Option B राइठ है भूकम्प केंद आज के वीडियो में इतना है Question No.20